नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है techakrar channel पर। इस वीडियो में आपको बताएंगे H D F C का kyc आप कंफर्म कैसे कर सकते हैं। तो हमने इस वीडियो में आपको पूरी प्रोसेस आपको लाइव प्रूफ करके दिखाएंगे और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। तो हमने आपको यहाँ पर बताएंगे किस मेथड से आप kyc अपना कंफर्म कर सकते हैं। तो हम आपको बताएंगे दो स्टेप होता है आपको kyc करने का। एक तो आपको ब्रांच से आप kyc आप कंफर्म करा सकते हैं और अपने नेट बैंकिंग के थ्रू अपना kyc full करवा सकते हैं। तो हमने आपको यहाँ पर बताएंगे नेट बैंकिंग की प्रोसेस आपको कैसे क्या करना होगा, अपने आप खुद से आपको करना होगा kyc. तो हमने आपको आपको बता दें कि आपको आधार कार्ड का जो फ़ोटो खींच लेना है और एक अपना अपना पैन कार्ड का फ़ोटो एक खींच लेना है। और इसके बाद आपको यहाँ पर बताएंगे, आपको लाइव करके दिखाएंगे आपको कैसे क्या करना होगा। तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को शुरू करते हैं।
SUBSCRIBE करें techakrar channel को और बेल आइकन को हिट करें, ऑल पर क्लिक कर दें और वीडियो को लाइक कर दें।
तो फ्रेंड हमने आ चुका है नेट बैंकिंग पर। अब नेट बैंकिंग पर आएंगे तो यहाँ पर लॉगिन करेंगे अपना आंसर देकर। तो हमने पासवर्ड और लॉगिन आईडी डाल दिया है। अब यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। हमारा जो नेट बैंकिंग है यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अभी आपको यहाँ पर kyc के लिए रिक्वेस्ट पर आपको क्लिक करना होगा। जो भी आपका रिक्वेस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर बहुत सारे लाइन से आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो kyc confirm कराना चाहते हैं, kyc कराना चाहते हैं, तो इस पर आपको क्लिक कर देना होगा kyc confirm पर, कंफर्म डिटेल। तो अभी यहाँ पर देख सकते हैं जो भी आपका kyc का ऑप्शन यहाँ पर आ चुका है। आपका डॉक्यूमेंट है password, driving licence, voter I D, NREGA, Aadhaar card, job NREGA card यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर एड्रेस भी दे सकते हैं और पैन कार्ड भी दे सकते हैं। तो हमने यहाँ पर क्लिक करते हैं और जो भी है हमारे पास यहाँ पर kyc का एक फॉर्म मिलता है। आप उसको ब्रांच से चाहे अपने मोबाइल से आप डाउनलोड करके उसको आपको फिलअप करना होगा। फिलअप करने के बाद आपका जो भी है आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो हमने यहाँ पर आ चुका है। अब आपको यहाँ पर पैन कार्ड को ऑप्शन आएगा तो यहाँ पर अपना सेलेक्ट कर लेना होगा। डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया पैन कार्ड।
अब अपना पैन कार्ड का जो फ़ोटो कॉपी है यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड करना होगा। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने फाइल पर क्लिक किया तो अभी हमारे सामने यहाँ पर पैन कार्ड का ऑप्शन आ जाएगा। तो हमारे पास जो पैन कार्ड का ऑप्शन है इसको पैन कार्ड पर क्लिक किए और ओपन पर क्लिक कर दिया। तो अभी यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड कि आपके सामने पैन कार्ड हमारा अपलोड हो चुका है। अभी यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर ग्रीन का आ जाएगा। तो अभी यहाँ पर देख सकते हैं जैसे हम अपलोड हो चुका है। अब यहाँ पर अपना आधार नंबर जो आधार कार्ड है यहाँ पर डालना होगा। तो हमने आधार कार्ड सेलेक्ट कर लिया। एड्रेस में आप क्या देना चाहते हैं तो आधार कार्ड हमने सेलेक्ट किया। अब आधार कार्ड को यहाँ पर डाउनलोड करना होगा। तो आपको यहाँ पर आधार कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको एक फिर फाइल पर जाना होगा, फ़ोटो आप क्लिक करके रख लीजिएगा। तो हमने आधार कार्ड को यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया। अभी यहाँ पर ओपन पर क्लिक कर देंगे तो हमारे पास यहाँ पर देख सकते हैं kyc के लिए हमने जो भी आधार कार्ड यहाँ पर अपडेट कर दिया है। तो अभी यहाँ पर तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे फिर दोबारा, तो ये ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड कि आपको क्या करना होगा, जो भी आप यहाँ पर डाउनलोड करके रखे हुए हैं आपका पी एन जी जो जो फाइल है kyc का, आप फिलअप कर लीजिएगा, चाहे ब्रांच से चाहे कहीं से आपको मिल जाए। ब्रांच पर जाकर अपना फॉर्म फिलअप करने के बाद आपका फ़ोटो वोटो जो भी है लगाकर उसके बाद फ़ोटो खींचकर आपको रख लेना है। और यहाँ पर आपका जो भी है आपका kyc, तो यहाँ पर kyc फॉर्म यहाँ पर डिटेल आपको क्लिक करके डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। तो हमने यहाँ पर डाउनलोड पर यहाँ पर अपलोड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं जैसे हम यहाँ पर फॉर्म पर क्लिक कर दिए। अभी यहाँ पर आपको फॉर्म का ऑप्शन आ जाएगा। तो हमारे पास जो भी डाउनलोड में है पड़ा हुआ है तो उसको हम यहाँ पर डाउनलोड कर देंगे। अभी आपके सामने यहाँ पर दिख जाएगा जो kyc कस्टमर का है, तो अभी यहाँ पर आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो हमने यहाँ पर डाउनलोड कर दिया है। तो हमने यहाँ पर डाउनलोड करने के बाद आप देख सकते हैं जैसे ही अपलोड होता है और दो से तीन दिन में हमारा जो kyc का प्रोसेस है एक कंफर्म हो जाएगा। तो अभी आपको यहाँ पर देख सकते हैं अपलोड हो रहा है फॉर्म। तो अभी आपके सामने यहाँ पर फॉर्म अपलोड होने के बाद आपको यहाँ पर बताएंगे कैसे क्या होता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रोसेस में है अभी।
तो जैसे यहाँ पर अभी अपडेट पर क्लिक कर देंगे तो हमारा जो ऐड हो चुका है फॉर्म अभी ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर आपको क्लिक करना है, चेक मार्क कर देना है, छोटा सा बॉक्स है, इस पर आपको चेक मार्क कर लेना है होगा। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर चेक मार्क करने के बाद आपका जो एक कैप्चर कोड है, कैप्चर कोड को आपको भरना होगा। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कैप्चर कोड है यहाँ पर भर दीजिएगा। तो हमने यहाँ पर कैप्चर कोड जैसे है वैसे ही भरना होगा। तो आपको यहाँ पर कैप्चर कोड भरने के बाद तो देख सकते हैं आपको यहाँ पर कैप्चर कोड हमने भर दिया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड कि आपके सामने यहाँ पर सबमिट का बटन है, इस पे सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है। तो अभी यहाँ पर पूछ रहा है आपका कंट्री, हमने जो कंट्री नहीं डाला था तो हमने इंडिया डाल देते हैं, तो हमारा मिस्टेक हो गया था तो हमने इंडिया डाल दिया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं सबमिट का ऑप्शन आ चुका है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो अभी आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं K Y C update please please यहाँ पर देख सकते हैं क्या बता रहा है, फॉर्म अपडेट। तो अभी यहाँ पर फॉर्म हमारा अपडेट नहीं हुआ है, तो अभी यहाँ पर हम फॉर्म को अपडेट कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर फॉर्म को फिर दोबारा सा ऐड करेंगे। तो अभी हम यहाँ पर फॉर्म को ऐड कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने पी एन जी पर क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर तो हमारा फॉर्म यहाँ पर एक्टिव हो चुका है। अब यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने यहाँ पर कुछ ऑप्शन आ जाएगा। तो देख सकते हैं जैसे कि थोड़ा सा नेटवर्क स्लो है फ्रेंड। तो अभी kyc जो है यहाँ पर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं जैसे कि हमने सबमिट पर क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड कि आपको यहाँ पर डिटेल अपडेट, तो अभी आपको यहाँ पर वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो चुका है। दो से दो वर्किंग डेज में आपको बताया जाएगा, आपका जो भी सब्जेक्ट है आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा आपका kyc होगा कि नहीं होगा। तो आपका जो भी है आपने ऐसे ही फॉर्म फिलअप करके अपना अपडेट कर सकते हैं। तो हमारी वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना और techakrar चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कीजिएगा। तो ऑनलाइन kyc आप प्रोसेस आप कर सकते हैं, ऐसे ही कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, thank you for watching.